Hello friends, welcome to codemeta channel. इस वीडियो में हम बात करेंगे इंडेक्सिंग की एंड यूनिकोड की, कि किस तरीके से हम हमारे जो वर्ड string होती है या लेटर होता है उसकी हम इंडेक्सिंग को फाइंड करते हैं और उसका यूनिकोड निकालते हैं। इसके लिए हम चलते हैं हमारे नोटपैड एडिटर में। यहाँ पे हम देखते हैं कि हमारे पास दो होते हैं methods, character at and character code at. Character at क्या करता है, हमें को, हमको index नंबर देता है। अगर किसी भी string में हमको लेटर की इंडेक्सिंग निकालनी है तो हम करेक्टर एट का यूज़ कर सकते हैं javascript में। और अगर हमको यूनिकोड चाहिए करेक्टर का तो हम यूज़ करेंगे करेक्टर कोड एट। इसका जो सिंटैक्स होता है वो होता है string डॉट करेक्टर एट और नंबर, कि कौन से नंबर पे जो लेटर है उसका हमें index चाहिए, या फिर हमको कौन से नंबर पे जो लेटर है उसका यूनिकोड चाहिए, उसको हम लिखते हैं। दोनों ही सेम होते हैं, बस करेक्टर एट और करेक्टर कोड एट का फ़र्क होता है। फॉर एग्जांपल हम क्या करते हैं, टेक्स्ट string लेते हैं ए बी सी डी। इसमें से क्या करते हैं हम जीरो नंबर पे जो हमारे पास करेक्टर है यानी ए है उसका हम इंडेक्सिंग निकालते हैं और जो हमारे पास यूनिकोड होता है वो निकालते हैं। हमने ज़ीरो ले लिया, हमें ये नहीं पता कि ज़ीरो पे क्या है तो हमने ज़ीरो ले लिया, ठीक। हमें चाहिए कि जो हमारा index है उसका वर्ड क्या है। यहाँ पे index नंबर लिख दिया, index वर्ड निकाल लिखना पड़ेगा यहाँ पे, ठीक है ना, index वर्ड एक्चुअल में, यानी ये तो हमारा index नंबर हो गया और ये हमारा वर्ड हो गया। तो हमने डाल दिया, कोई भी हमारी string है उस पर हम यहाँ पे ले लेते हैं, ऐसा करते हैं टू ले लेते हैं और यहाँ पे भी टू ले लेते हैं। ऐसे ही जो हमारे हमने जो एग्जाम्पल बनाया है जो javascript का रन के अंदर ए बी सी डी ले लिया, करेक्टर एट ले लिया, जो टेक्स्ट string ली करेक्टर एट और करेक्टर कोड एट में टू ले लिया, दोनों में टू ले लिया और ये नंबर दे दिया। अब क्या करते हैं, हम इसको सेव करते हैं और हमारे ब्राउज़र में चलते हैं। यहाँ पे हम क्या करते हैं, इसको रिलोड कर लेते हैं। हमने देखा टू के ऊपर क्या आता है, ज़ीरो वन टू, टू पे सी है तो हमारे पास सी आ गया, हमें पता नहीं था तो हमारे पास सी आ गया। और उसका करेक्टर कोड कितना आ गया, सिक्सटी सेवन आ गया। सपोज हम क्या कर देते हैं, वहाँ पे चेंजेस कर देते हैं, हम क्या कर देते हैं वन वन कर देते हैं उसको, आपको अभी दिखेगा, आ, ये देखो हमने वन वन कर दिया तो हमारे पास कितना आया, वन पे बी आ रहा है और इसका करेक्टर कोड सिक्सटी सिक्स आ गया। तो इस तरीके से हम किसी भी string में वर्ड लेटर का करेक्टर निकालते हैं, इंडेक्सिंग के ऊपर कौन सा करेक्टर है वो निकालते हैं और उसका यूनिकोड निकालते हैं। होप दोस्तों आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी, इसे लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा, साथ ही साथ codemeta चैनल को SCRIBE कीजिए ताकि आने वाली वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए take care and good bye.